आज की इस वीडियो में आपको एक न्यू वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो कि आ रही है बीएसएनएल की तरफ से, Bharat Sanchar Nigam limited. Opportunity for freshers, ये फ्रेशर्स के लिए है। कोई भी एग्जाम्स नहीं होने वाला, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी रिक्वायर्ड नहीं है। आपका जो भी मार्क आया उसी के आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाला है। ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंत तक जरूर देखिए। लाइक नहीं किया है तो जरूर से एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार विजिट करें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिए, जिससे कि आने वाले जो भी सारी वैकेंसीज आती है diploma, BTech, MTech, ITI से रिलेटेड टेक्निकल फील्ड की सभी वैकेंसी मैं इस चैनल पर आपको बताता रहता हूँ। तो आप लोग जरूर से सब्सक्राइब करके रख सकते हैं ताकि कोई भी वैकेंसी आप मिस नहीं करोगे। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर करिए, वहाँ पर आपको सभी लिंक पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। बीएसएनएल भारत संचार निगम लिमिटेड की तरफ से वैकेंसी अनाउंस की गई है। डेट देख सकते हैं ग्यारह बारह दो हज़ार इक्कीस के डेट में रिलीज की गई है। ये इसका जो लोकेशन रहने वाला है मुंबई महाराष्ट्र रहने वाला है। ये जो है advertisement for diploma apprentice selection in BSNL Maharashtra circle 2021-22। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं बीएसएनएल से आप लोग अगर अप्रेंटिस करना चाहते हैं उन लोगों के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसमें डिप्लोमा वालों के लिए दिया गया है। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो डिप्लोमा किए हैं उसका जो ब्रांच है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं electronics, electronics and telecommunication, computer science और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सारे ब्रांच से अगर आप लोग डिप्लोमा किए हैं तो इनमें अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी निकली है। टोटल जो सीट है 55 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है। Only Indian nationals need to apply. तो जो भी ऐसे कैंडिडेट है ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये जो महाराष्ट्र सर्कल टेलीकॉम सर्कल ये आपका होने वाला लोकेशन इसका दिया गया है महाराष्ट्र मुंबई में। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट है जो डिप्लोमा किए हैं वो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ और यहाँ पर लिखा गया है, the candidate must have passed their diploma course in engineering and technology field recognised by AICTE और government of India on और आफ्टर एक चार दो हज़ार इक्कीस। तो ये जो डेट दिया गया है इस डेट के बाद अगर आप लोग डिप्लोमा पास किए हैं किसी भी इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट से जो एआईसीटी या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से रिकॉग्नाइज्ड है तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल है, आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो एज लिमिट है मिनिमम एटीन ईयर्स होना चाहिए, मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव ईयर्स होना चाहिए। उनतीस बारह दो हज़ार इक्कीस के डेट से आपका एज कैलकुलेशन किया जाएगा। कुछ कैटेगरी में आपको एज रिलैक्सेशन भी देखने के लिए मिलेगा। मंथली स्टीपेंड जो है आपका आठ हज़ार पर मंथ आपको इसमें स्टीपेंड दिया जाएगा। जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं डिप्लोमा किए हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपका जो ब्रांच है electronics, electronics and telecommunication, computer science और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आपका होना चाहिए। एक चार दो हज़ार बीस के बाद आप लोग पास आउट होने चाहिए। इससे पहले अगर आप लोग पास किए हैं तो आप लोग एलिजिबल नहीं है। सिलेक्शन प्रोसेस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें जो आपका जो भी मार्क आया है डिप्लोमा में उसी के आधार पर आप लोगों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। शॉर्ट लिस्ट के बाद आप लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। उनमें जो भी कैंडिडेट अटेंड कीजिएगा उन लोगों को इसमें सिलेक्शन होने वाला है। एप्लीकेशन फ़ी, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी रिक्वायर्ड नहीं है। आप लोग इसमें अगर इंटरेस्टेड होते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आप लोग को बता दूंगा। यहाँ पर आप कुछ ईमेल आईडी और यहाँ पर नेम दिया गया है जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं।
किस पोस्ट में, किस सर्कल में, किस लोकेशन पर कितना सीट है, यहाँ पर सभी दिया गया है, आप लोग इसको भी देख सकते हैं। इनमें जो टोटल वैकेंसी है, टोटल 55 पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है। अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड होते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, तो इसमें वन ईयर का आप लोग को अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग दिया जाएगा। उनके बाद आप लोगों को जब भी कोई बीएसएनएल की तरफ से परमानेंट वैकेंसी निकलती है तो आप लोगों को एज अ एक्सपीरियंस कंसीडर किया जाएगा, आप लोगों को प्रेफरेंस दिया जाएगा। इसको अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई करने के लिए नेट्स पोर्टल के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप लोग को विजिट करना होगा। अगर आप लोग को नहीं पता नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन अगर अभी तक नहीं किया है तो आप लोग नेट्स पोर्टल पर जा कर के रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। वहाँ पर फर्स्ट टाइम आप लोग रजिस्ट्रेशन करना ज़रूरी होता है। उसके बाद 24 से 48 घंटे में आपको आईडी एक्टिवेट हो जाता है, अप्रूव्ड हो जाएगा, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। उससे पहले अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको कुछ भी नेट्स पोर्टल पर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद फाइंड एस्टेब्लिशमेंट में जा कर के ये भारत संचार निगम लिमिटेड सर्च करना है। जैसे सर्च कीजिएगा तो आपको वहाँ पर अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाएगा, वहाँ से आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इनसे रिलेटेड इन मैं एक वीडियो बना चुका हूं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कैसे करें या नेट्स पोर्टल पर अप्लाई कैसे करें, तो उस वीडियो को देख करके आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर इसमें भी स्टेप दिया गया है, इसको भी फॉलो करके आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट बता देता हूँ, तो इंपॉर्टेंट डेट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन का जो स्टार्ट डेट है चौदह बारह दो हज़ार इक्कीस है और लास्ट डेट जो है इसको अप्लाई करने का उनतीस बारह दो हज़ार इक्कीस है। तो आज के डेट से ये अप्लाई स्टार्ट हो चुका है। आप लोग जल्दी से जा कर के अप्लाई कर दीजिए। जितना जल्दी जो पहले अप्लाई करता है उन लोगों का चांस इसमें ज़्यादा रहता है होने का। सर्टिफिकेट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट दिया गया है तीन जनवरी 2022 को और डिक्लेरेशन ऑफ सिलेक्शन लिस्ट का जो डेट दिया गया है पाँच जनवरी 2022 को। तो ये मेन इन्फॉर्मेशन था जो मैंने आप लोग को दिया। और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डॉट क्वेरी रह गया हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को जरूर से एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिए, जिनसे कि जो भी सारी वैकेंसीज आती है डिप्लोमा बीटेक के रिलेटेड सभी मैं आप लोग को इस चैनल पर बताता रहता हूँ। और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर से ज्वाइन होकर रहिए, वहाँ पर आपको सभी लिंक पीडीएफ मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू.